सो यार गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? यार मेरे भाई आज जितने भी Free Fire प्लेयर्स यार Free Fire खेलने की कोशिश कर रहे होंगे मेरे भाई, या तो उनका गेम स्टार्ट ही नहीं हो रहा होगा और जिनका स्टार्ट हो रहा होगा उन्हें बीच से ही मैच से निकाल दिया जा रहा होगा और उनको कुछ ऐसा शो हो रहा होगा server timeout MM7। मेरे भाई ये प्रॉब्लम यार एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है गेम के अंदर और इसका सोल्यूशन क्या है वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। सो यार इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे भाई आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, जितने भी लोग चैनल पे पहली बार आए हैं मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल के ऊपर Free Fire से रिलेटेड सबसे पहले news and updates and leaks बताए जाते हैं। तो मेरे भाई होप्स हो कि आप लोगों ने कर लिया होगा चैनल को सब्सक्राइब, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए यार गाइस आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो यार गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मैं बता देता हूँ, ये जो प्रॉब्लम आ रही है server timeout वाली, ये आपके फ़ोन की वजह से नहीं आ रही है, ना ही आपके इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम की वजह से आ रही है और ना ही किसी और कारण की वजह से आ रही है। तो फिर यार गाइस ये प्रॉब्लम आ कैसी रही है, आप लोग भी ये सोच रहे होंगे। तो मेरे भाई अभी आपको याद होगा कि हमारे गेम के अंदर एक अपडेट आया था, काफ़ी बड़ा मेगा अपडेट आया था, ओ बी ट्वेंटी फोर अपडेट, जिसके अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ें हमारे गेम के अंदर न्यू देखने को मिली थी। तो मेरे भाई वो अपडेट आ जाने के बाद हमारे गेम के अंदर कुछ बग्स एंड ग्लिचेस आ गए थे। तो मेरे भाई उनमें से ये भी एक बग एंड ग्लिच है। तो मेरे भाई अब काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, हम कैसे गेम खेलें। तो भाई आपको बता देता हूँ इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन यार गाइस आप नहीं निकाल पाओगे, ना ही मैं निकाल पाऊंगा। इस प्रॉब्लम का सोल्व कोई नहीं कर सकता सिवाय Free Fire के। तो Free Fire जो टीम है यार वो काफ़ी जल्दी एक्शन में आ चुकी है और इस प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रही है काफ़ी जल्दी से। तो होप्स हो कि जल्दी से इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल दिया जाएगा। सो यार जैसे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल जाएगा आप लोग इस गेम को खेल पाओगे, मीन्स Free Fire को मज़े से खेल पाओगे। लेकिन यार चिंता की बात नहीं है, अगर इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकलता है तो आपको गेम को फिर से कोई अपडेट या डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। Free Fire ऑटोमेटिकली इस प्रॉब्लम को सोल्व कर देगा और आप आराम से मज़े से गेम खेल पाओगे। तो यार गाइस अभी कुछ बात कर लेते हैं अपने अपकमिंग अपडेट्स के बारे में। जैसे कि यार Free Fire मैक्स से रिलेटेड मुझे एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ मिली है, तो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहूँगा Free Fire मैक्स से रिलेटेड न्यूज़। सो यार गाइस आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो यार Free Fire मैक्स का एक लॉबी का सीन्स, मीन्स हमारे गेम ओपनिंग का। तो मेरे भाई आप लोगों को बता देता हूँ Free Fire मैक्स हमारे गेम के अंदर कभी भी आ सकता है, मीन्स इस साल आना मुश्किल है Free Fire मैक्स का, लेकिन अगले साल तक Free Fire मैक्स आपको प्ले स्टोर पर देखने को मिलेगा, जहां से आप लोग डाउनलोड करके Free Fire मैक्स को खेल सकते हो। और Free Fire मैक्स का जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होने वाला है, अराउंड वन जी बी तक Free Fire मैक्स का साइज़ होगा। और Free Fire मैक्स यार गाइस अराउंड दो जी बी रैम मिनिमम में चलने वाला है। तो यार काफ़ी ज़्यादा बड़ा। सो यार वीडियो पे नए हो और चैनल पे नए हो तो यार लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और मेरे भाई इस प्रॉब्लम से रिलेटेड आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Free Fire जितना जल्दी हो पाएगा इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालेगा और आपको फिर से गेम पुराने जैसा देखने को मिल जाएगा गेम के अंदर। और हो सकता है इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन के बाद गेम के अंदर आपको कुछ नए चेंजेस भी देखने को मिल सकते हैं।